ही गाईज गुड मॉर्निंग एंड वेलकम वेक टो माई यूटुब चैनल मंजना भार्दोज फिटनेस व्लोगर तो दोस्तो बहुत ही प्यारे सुहावने व्यू के साथ आपका मेरी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और आज ना मौसम थोड़ा साफ था बारिश नहीं हुई थी रात को तबी मेरी चतना थोड़ा सूखी लग रही है ने तो क्या होता है ना आज कर रोज जब मैं चत के उपर आते हूं तो सारी चत गीली भी बड़ी होती है क्योंकि इसके बाद मैं करने लग जाओंगी बहुत ही ज़्यादा यूसफुल यूसफुल एक्सरसाइज अच्छा मैं रोज आपको कुछ ना कुछ नया करके दिखाती हूं मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं हर चीज का यूस करूँ जैसे कल मैंने आपको वीडियो डाला उसमें मैंने आपको जूले की साहिता से बहुत ज़्यादा यूसफुल एक्सरसाइज बताई कि नहीं भी हम जूले की साहिता से भी अपना वजन घटा सकते हैं तो आज है मेरे हाथ में बॉटल, जी है हाँ दोस्तो, मेरे हाथ में बॉटल है, आप इसकी जगा बेलन भी ले सकते हैं, तो मैंने सुच आज मैं बॉटल के सहारे आपको बहुत ज़्यादा इफेक्टिव, इफेक्टिव, यूसफुल एक्सरसाइज बताऊंगी, कि एक बॉ बॉट नहीं कर सकते हैं, वो इस बॉटल को पकड़ें, जितना देखो मैं नीचे फ्लोट तक जुक सकते हूं, मुझे प्राब्लम नहीं होती, बट आपकी बॉड़ी जहां तक भी अलाउ कर रहे हैं, वहां तक आपने जुकना है, बहुत जल्दी आपका जितना भी फुल बॉड़ी पे परभाव डालती है, तो गाइस मैंने सिंपल सा बॉटल को पकड़ा हुआ है, और लगदें में अपनी एक्सरसाइज करने, और यह बहुत ही जाद एफेक्टिव एक्सरसाइज हैं, बॉटल के सहारे, आप इसकी जगा पे कुछ भी ले सकते हैं, मैंने कहा न 30-40 भी कर सकते हैं, बहुत ही जादा यूसफुल और एफेक्टिव एक्सरसाइज है, जितना भी आपका बॉड़ी का फैट होता है, जितना भी आपको प्रॉब्लम होती है, भी मेरा टमी कमनी हो रहा है, जो लोर बैली फैट है, अपर बैली फैट है, यह कमनी हो रहा है, मे परस्ट मैंने जब किया ना तो मैंने स्ट्रेट जुकी मैं ठीक है अम मैंने सुचा कि अम मैं थोड़ा सा लेफ्ट राइट भी मोव्मेंट करती हूं और आगे की तर्फ भी जुकती हूं तो मैंने इस एक्सरसाइस को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया मैं अपनी पीट का फैट सब बंड कर देगी जितना भी आपका साइट का फैट लटक जाता ना उसको भी बहुत तेजी से गला देगी तो बहुत ही ज्यादा यूसफुल एक्सरसाइज है बट ना इस वक्त क्या और था मेरी बाल मुझे बहुत परिशान करते हैं बांदू तब यह खु सब्सक्राइब बंद कि Candain के अपकरना रूर्म सब्सक्राइब जो हमारा आमस्ट यूसफुल एक्सराइजाइस देखो साट बाइस साड वा सायट defined में जुकरी हूं और यह ना बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव एक्सराइज है यह हमारा जितना भी अपर बॉड़ी फैट है ना जो हमारा आमस फैट है पीट का फैट है साइड में जितना भी फैट है सारा बंड कर देगी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग यूसफुल है कि मैं new new creativity लेके आऊं आपके सामने ऐसी ऐसी एक्ससाइज आपको करके दिखाऊं कि आप उसको एजी से घर पे कर सको और घर पे ही अपना वजन घटा सको तो आप भी इस तरह से जुरू ट्राई करना एक बॉटन पकड़के अपनी एक्ससाइज करने लग जाना ठीक है और और एक बात बताओं मैं आपको जितना हमारा घर का खाना बैस्ट होता ना उसके बराबर कोई खाना नहीं होता क्योंकि घर में हम अपनी आँखों के सामने खाना बनाते हैं जितना हमें मसाले चाहिए उतने डालते हैं जितना तेल चाहिए उतना डालते हैं है ना और जैसे चाहिए वैसे बनाते हैं तो उसको पता है हमें कि प्योर खाना है और शुद खाना है बाहर का क्या बरोसा यार बाहर में कितना तेल होता है कितने दिन का तेल वो डालते हैं तो मैं इसलिए हमेशा आपको बोलती रहती हूँ कि भी घर का खाना खाया करो और डिनर जल्दी करने की कोशिश आपको करनी है साथ बैसे पहले पहले अपना डिनर कर लिया करो उसके बाद आपको कुछ नहीं खाना सिर्फ और सिर्फ नेक्स डे मॉर्निंग में आप आट नौ बज़े जाके अपना ब्रेकफास्ट कर सकते हैं और कोशिश करो कि ब्रेकफास्ट में आप चीले वगेरा स्प्राउर्स वगेरा खुब खाया करो पोहा खा लिया ठीक है उपमा खा लिया जो भी आपको अच्छा लगे वैसा बना के आप खा सकते हैं जो रोटी खाते हैं तो वो कोशिश करें कि मल्टी ग्रीन आटे की रोटी खाएं और दो रोटी की भूक है एक रोटी खाओ चाहे सबजी वगेरा आप जादा घालो ठीक है और पानी खुब पीटे रहो पूरा दिन और हो सके तो खाली पेट जो है ना चिया शीड भी लिया करो मैं भी आजकर ना चिया शीड ले रही हो खाली पेट क्योंकि उसके बहुत जादा फाइदे हैं बहुत जादा भरपूर मातरा में उसमें फाइबर होता है वेड लॉस में भी हैल्प करता है और उसके न अंगिनत फाइदे हैं वह आपको नेट पे सर्च कर ले ना कि चिया शीड के कितने फाइदे हैं तो वह भी आप खाली पेट ले सकते हैं जिनको कॉंस्टिपेशन की दिक्कत रहते हैं वह भी इसको ले सकते हैं तो गाइज इस तरह का खाना आपनी खाना है घर का खाना खाना है और पूरा दिन जो है आप फ्रूट्स वगारा भी खा सक डिनर ना करो तो डिनर की जगह आपको फ्रूट या सैलेट काट के खा सकते हैं और यह सारी चीज़े अपना होगी एक्सराइज रोज करोगे तो आपका वजन कम होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोग सकती और जो जो मैं चीज़े आपको बताती हूं वो मैं खुद पर कर चुकी हूं और अभी भी करती हूं तभी मैं आपको बताती हूं कि सारी चीज़ें मिलकी हम करते हैं तो बहुत जल्दी हमारा वेट लॉस हो जाता है तो गाइस यह है में नेक्स्ट वाली एक्सराइज मैं अपनी बॉटल को पैरों से नहीं टच कर रही हूं मैं मैं कोशिश रखनी है यानि की कोशिश जारी रखो नहीं टच कर पारें कोई दिक्कत वाली बात में जहां तक भी आपकी बॉड़ी हाथ और लेक्स अलोग वहां तक करो इससे हमारा पेट बहुत जल्दी अंदर हो जाएगा फुल बॉड़ी फैट लाउस तो होगा होगा तो इस सारी एक्सराइज बहुत अमेजिंग बहुत यूसफुल है मैंने सारी एक्सराइज के 100-100 सेट किये हैं आप भी 100-100 कर सकते हैं और करने हैं 100 से नीचे निकरने 100 तक करने हैं अगर 100 से ऊपर करना चाहो वह आप कर सकते हैं वह आप पर डिपेंड करता है कि भी टाइम है और करना चाहते हो तो कर सकते हो ठीक है अगर 50 लगतार ने कर पा Ada कर पा रहे हो आप 30 30 ए 20 20 करके कर सकते हैं तो मैं भी इसी तरह से करती हूं मैं 50 50 लेके चलती हूं फिर मैं थोड़ा सा rest करती हूं rest को मैं walk में convert कर देती हूं थोड़ा सा मैं एक डेड मिनट की वॉक लेती हूं फिर से मैं लग जाती हूं अपनी नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज करने तो गाइस यह वाली भी हमारा साइड फैड बहुत तेजी से बंड कर देगी तो गाइस आपको पता है एक बॉटल हमारे कितने काम की चीज़ है तो मेरी रोज यह कोशिश रहते कि मैं आपको नहीं नहीं एक्सरसाइज और सब कुछ ऐसे बताओं जो आपको काफी हेल्प करें वेट लॉस में और आपको कोई दिक्कत भी ना आए अपना वेट कम करने की भी हम ठक जाते हैं जुकते हैं दोडते हैं तो ठक जाते हैं अब बॉटल पकड़ो शुरू हो जाओ ठीक है तो इस तरह से मैं रोज अपना वर्काउट आपके साथ करती हूँ यह मेरा भी वर्काउट होता है और यह आपका भी वर्काउट होता है तो गाइस अब शुरू एक अपने कोड़िन्ग देखे ना आपको कितने कर पा रहरे हो उतने आपने करने की कोशिश करनी है तो guys है ना ये बहुत ही ज़्यादा useful exercise तो जिनका भी heavy weight है beginner है या जो सोच रहें कि मुझे अपना वजन घटाना है वो bottle पकड़के अपना workout शुरू कर सकते हैं बहुत ही ज़्यादा amazing useful workout है कोई मैंने इसमें आपको jump नहीं बताया कोई मैंने run नहीं बताया कोई मैं ज़्यादा जुकी नहीं बहुत ही simple and easy exercise है आपको थोड़ा सा problem होगी starting में भी मेरी body में थकान हो रही है ऐसा कुछ नहीं होगा एक दो दिन तीन चार दिन तक थकान होगी जब आदत पढ़ जाएगी तब चुटकियों में यह exercise कर लिया करोगे आप तो गाइस इस तरह से मैंने अपना सारा workout किया आपने भी करना है और मेरे को जुरूर बताना है मेरा आज का workout आपको कैसा लगा अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक कर देना गाइस शेयर कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना क्योंकि इस तरह की यूसफुल वीडियो लेके मैं रूज आ जाती हूँ ओके गाइस बाबाई टेक क्या स्टे फिट स्टे हैल्दी स्टे हैपी